तो आइए, अब हमने प्रेजेंट को देखा, थोड़ा पास्ट पे जाते हैं। पास्ट में क्या है? मैंने कहा। कहा कौन सा फॉर्म है? काम हो गया, पूरा हो गया, मैंने कहा। तो कहा is second form. Second form of verb क्या है? से का सेड। से का सेकंड फॉर्म ऑफ़ वर्ब क्या है? सेड। सो आई सेड, मैंने कहा, I said, right? बिल्कुल सिंपल। वैसे ही जैसे मैं कहता हूं आई से, प्रेजेंट सिंपल, यहां पास्ट सिंपल I said. अब आगे बढ़िए और और समझने की कोशिश करिए। I said, अब उन्होंने कहा, उन्होंने कहा, यदि उन्होंने एक वचन है, अपन बड़े लोगों को सम्मान से बोलते हैं ना, उन्होंने कहा, दादाजी ने कहा, पिताजी ने कहा, मैडम ने कहा, सर ने कहा, तो हम क्या बोलते हैं? उन्होंने कहा। तो हम एक वचन के लिए बोल रहे हैं उन्होंने कहा, तो क्या होगा? ही he said. अब ये देखिए यहां पर अंतर, प्रेजेंट टेंस में एक वचन होने पर एस या ई एस लगा, लेकिन पास्ट टेंस में एक वचन हो या बहुवचन हो, सेड सेड ही रहेगा। ख्याल करिए, प्रेजेंट टेंस में यानी से में, यदि प्रेजेंट टेंस में बोलना है ता ते ती में, तो एक वचन है तो एस या ई एस, कर्ता यदि एक वचन है तो, और कर्ता यदि बहुवचन है, करने वाला यदि एक से ज्यादा है, बोलने वाले, करने वाले, सोने वाले, रोने वाले एक से ज्यादा हैं, तो वहां पे एस या ई एस नहीं लगेगा और वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आ जाएगा। लेकिन पास्ट में चाहे वो सिंगुलर हो चाहे वो प्लूरल हो, सेड सेड ही रहेगा। सेकंड फॉर्म यथावत जैसा का तैसा ही रहेगा, उसमें कुछ जोड़ना घटाना नहीं है। तो द सेकंड फॉर्म इज मैंने कहा, I said, उन्होंने कहा, he said, तुमने कहा, तुमने कहा, you said. देखिए आई है या यू है या दे है या वी है, सब में सेड। उन्होंने कहा, तीन सब फॉर्म में सेड सेड ही रहेगा। तो पास्ट सेंटेंस जो बीत गया सबसे सिंपल लगता है अंग्रेजी में समझने में, जो बीत गया भाई तो उसमें सीधा सेड बोल दो, सीधा वेंट बोल दो, go went gone. Second form क्या है गो का? Went. They went, he went, she went, Ram and Shyam went, we went, सब बराबर। एक वचन बहुवचन का खेल इसमें नहीं है, नहीं है। किसमें नहीं है? सेकेंड फॉर्म ऑफ वर्ब में।
राइट? अब हम और थोड़ा आगे बढ़ते हैं। देखिए, हमारा जो डिफिकल्टी लेवल है वो थोड़ा सा ऊंचा होता जा रहा है, तो इसलिए आप आगे तभी बढ़ें जब पहले का अच्छी तरह समझ गए हों। ये कंठस्थ करने वाली चीज़ नहीं है, क्योंकि जब आप बोलेंगे कुछ तो उस समय आप रिकॉल नहीं कर पाएंगे, इतना टाइम नहीं रहेगा कि याद करें कि कौन सा सेंटेंस है, किस फॉर्म में, उसके बाद बोलें। ये समझने वाली चीज़ है, तो समझो, try to understand, try to understand, try to go to the basic of it rather than mugging up. Mugging will never help. तो कमिंग बैक टू the point, देखिए उन्होंने कहा, उन्होंने कहा मतलब he said या they said, मैंने कहा I said, सबने कहा ऑल सेड, हमने कहा we said, मैं सोया I slept, वह सोया ही स्लेप्ट, वे सोए they slept, हम सब सोए we all slept. तो ये सेकंड फॉर्म, यानी सेकंड फॉर्म सबसे सिंपल, एक वचन बहुवचन मेल फीमेल का खेल नहीं है, कुछ भी नहीं है, मेल फीमेल का भी नहीं। फर्स्ट फॉर्म में तो मेल फीमेल का भी था, ही और शी आ गया यहां पर, और ही और शी के बाद सेकंड फॉर्म में he said बोलिए या they said बोलिए, सब बराबर, she said सब, ही और she said आप बोलेंगे तो सेकंड फॉर्म में मेल फीमेल का अंतर दिखता है और बाकी नहीं। Am I clear? So he said, she said, second form में बस इतना ही मेल फीमेल का अंतर है, उसके अलावा बाकी सब सिंपल है। सेड लगाइए, सेकंड फॉर्म लगाइए and your sentence is complete. अब देखिए आगे लिखा हुआ है उन्होंने कहा था, इसको नोट करिए, उन्होंने कहा था। जैसा मैंने कहा ये कौन सा फॉर्म है सेंटेंस का, ये सब दूसरे वीडियो में मैं बता चुका हूं, GRAMMAR के साथ बताया हूं। GRAMMAR पढ़ते हुए आप उसको देखें। अभी मैं बड़े सिंपल फॉर्म में GRAMMAR से बाहर हटकर आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं और हिंदी वाक्यों की मदद से। तो इसलिए अब यहां पर हम आते हैं, उन्होंने कहा, अब उन्होंने कहा था, उन्होंने कहा था क्या था, याद है आपको क्या फॉर्म का वर्ड है, पढ़ा है तो परफेक्ट, परफेक्ट टेंस है ये। कौन सा है? Perfect tense. Perfect tense कौन सा होता है?
V three third form. Perfect tense कौन सा फॉर्म होता है? थर्ड फॉर्म, we three जिसको हम लिखते हैं। तो यहाँ पर हम परफेक्ट और इसको भूल जाएँ, हम याद रखें कि उन्होंने कहा था। उन्होंने कहा के लिए क्या है? He said और they said. और उन्होंने कहा था मतलब बहुत पहले, तुमने कहा था, मैंने कहा था, उसने किया था, वह गया था, वह सोया था, वह नहा रहा था, वह बोल रहा था, वह बोला था। अंतर है, वह बोला था, वह सोया था, वह गया था, वह रोया था, वह रोई थी, वह सोई थी। तो यहाँ पर यदि हम बात करें, था जब लगता है तो he had said, क्या हो गया? हैड सेड, परफेक्ट सेंटेंस था। और परफेक्ट में क्या रहता है? हैड, हेल्पिंग वर्ब जुड़ता है। और सेड जो है, ये सेड कौन सा फॉर्म है? यहाँ पर सेड है थर्ड फॉर्म। आपको ये याद रखना जरूरी है कि यहाँ थर्ड फॉर्म लगता है। सेड का फर्स्ट फॉर्म क्या है? से, सेकंड फॉर्म सेड, और से का थर्ड फॉर्म भी सेड ही है, इसलिए हमने he had said कहा। लेकिन अंग्रेजी में बहुत से शब्द ऐसे हैं जिनके सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म अलग-अलग हैं। कैसे? गो, वेंट, गॉन। तो सेड की जगह यदि मुझे जाने के लिए एक बात करना है तो मैं क्या लिखूँगा? He had gone, third form लगेगा, वी थ्री थर्ड फॉर्म। उसने कहा था, he had said, वह गया था, he had gone. लड़की होगी तो she had gone. बहुत लोग होंगे they had gone, they had said. So had gone ये परफेक्ट में थर्ड फॉर्म लगता है, याद रखेंगे। और उन्होंने कहा है, अब ये है क्या? ये हैड कहाँ से आया? हैड जो है वह सेकंड फॉर्म है किसका? हैव का। हैव माने होना। I have a pen, मेरे पास एक पेन है। हैव माने होना, और have helping verb भी है और मेन वर्ब भी है। याद रखो बच्चों, हैव जो है वह हेल्पिंग वर्ब भी है और मेन वर्ब भी है। यहाँ पर वो हेल्पिंग वर्ब का काम कर रहा है। हैड जो है वह किसके लिए काम कर रहा है? सेड के लिए, से के लिए, गॉन, गो के लिए। तो वो एक हेल्पिंग वर्ब का काम कर रहा है। सो ही हैड गॉन, और वर्तमान में यदि हुआ है वह गया है, उसने कहा है, वह खाया है, वह खाया, ही एट, उसने खाया है, ही हैज ईटन, उसने खाया था, ही हैड ईटन, उसने खाया था, उसने खाया, ही एट, उसने खाया था, ही हैड ईटन। अरे आम किसने खाया था? ही हैड ईटन। आम किसने खाया? अभी अभी ये काम हुआ है, काम हो चुका है, लेकिन कब हुआ? अभी अभी हुआ। तब होता है किसने खाया। अभी अभी ये काम हुआ। कौन सोया? कौन गया? कौन गया था? यदि ऐसा बोलेंगे तो पहले का भूतकाल में भी और पहले का काम, बीते हुए काल में भी उसके भी और पहले का, बीते हुए काल को भी यदि हम तोड़ें तो उसमें और पुरानी बात जब होती है तो था करते हैं। और ऐसी वर्तमान में उसने कहा या वह कहता है, उसने कहा है। तो यहाँ coming back to the point, उन्होंने कहा, he said, they said, we said, उन्होंने कहा था, ही हैड सेड या ही हैड गॉन। मैं गॉन शब्द यहाँ इसलिए उपयोग कर रहा हूं ताकि आप समझ जाएं, यहाँ पे सेड का थर्ड फॉर्म उपयोग हुआ है। गॉन जैसे थर्ड फॉर्म है गो का, ऐसे सेड का थर्ड फॉर्म उपयोग हुआ। आ, और उन्होंने कहा है he has said, he has said. तो जो हैव है, हैव को यदि चलाएं तो have, had, had. Have first form है, हैड सेकंड फॉर्म है, और हैव का थर्ड फॉर्म भी हैड ही है। Have, had, had, right. Now we come to the next one. तुमने कहा, अब यहां पे तुम की बात हुई, तुमने कहा, you said, मैंने बताया ना पास्ट टेंस में सेड सेकंड फॉर्म में, सेकंड फॉर्म में कोई सिंगुलर में ऐसा अंतर नहीं रहता। You said, तुमने कहा, तुमने कहा था, you had said, right, perfect sentence. और तुमने कहा है, you have said. अब यहां देखिए, तुमने कहा है, you have said. जब हैव जो है, हैव का उपयोग बहुवचन में होता है, ये एक और नियम अब देखते जाइए। और हैव के बदले यदि एक वचन है तो हैज का उपयोग होता है। हैव और हैज, हैव हैज और सेकंड फॉर्म में हैड और थर्ड फॉर्म में हैव हैड। सुन लीजिए, फर्स्ट फॉर्म में हैज या हैव होना, सेकंड फॉर्म में हैड ही रहेगा, चाहे वो एक वचन हो चाहे बहुवचन हो। और थर्ड फॉर्म में क्या होगा? हैव और हैज दोनों रहेगा। ये एक खासियत है। सो हैज एक वचन के लिए, सिंगुलर के लिए, और हैड सभी के लिए, और हैव बहुवचन के लिए। आई, अब यू और आई को शुरू में मैंने आपको बताया था एक वचन रहते हुए भी बहुवचन जैसा ट्रीट करते हैं, याद है आपको? आई गो मैंने बताया था, आई से मैंने बताया था, यू से मैंने बताया था। ये एक वचन रहते हुए भी बहुवचन जैसा ट्रीट हो रहा है, एस नहीं लग रहा है क्रिया में। सामान्यतया एक वचन में प्रेजेंट फॉर्म में एस लगता है क्रिया में, यहां नहीं लग रहा है, क्योंकि ये अपवाद है, एक वचन होते हुए भी बहुवचन जैसा ट्रीट। ऐसे ही हैव हैड में भी यही बात आती है, आई के साथ हैव जुड़ेगा, यू के साथ हैव जुड़ेगा। You has gone नहीं होगा, आई हैज गॉन नहीं होगा। हैज और हैव केवल ही, शी और एक वचन नाम के लिए रहता है। हैज केवल ही, शी या नाम के लिए, एक वचन नाम के लिए, सिंगल नाम के लिए, सिंगुलर। तो यहां पर फिर मैं कहता हूं, तुमने कहा, you said, ये तो ठीक है, मैंने बताया कि जो पास्ट फॉर्म है, सेकंड फॉर्म है, सबके लिए एक ही रहता है, सेड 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 ही रहेगा। तुमने कहा था, you had said, तुमने कहा है, you have said. यहां पर you has said नहीं होगा, you have said. I said, I have said and I said. I said, I had said, I have said. Had तो सभी के लिए एक ही रहता है, उसमें अंतर नहीं होता। तो यहां पर फिर आ गया I had said. उन एम आई क्लियर? तो ये हो गया। अब देखिए अगला, उन्होंने कहा था। उन्होंने मतलब अगेन बहुवचन की ओर बात कर रहा हूं, उन्होंने के लिए एक वचन भी होता है, पर यहां बहुवचन मैं यूज कर रहा हूं। उन्होंने कहा था या उसने कहा था, उसने कहा था एक वचन हुआ, कहा था he had said, और उसने कहा है He has said या he have said. ही के साथ क्या आता है? एक वचन। हैज एक वचन है कि हैव एक वचन है? हैज एक वचन है। So he has said. Next is उन्होंने कहा है, उन्होंने कहा था, he had said. अब यदि मैं उन्होंने को बहुवचन मानूं सो they said, और उन्होंने को बहुवचन मानूं तो थर्ड फॉर्म क्या रहेगा? परफेक्शन, they have said या दे हैज सेड। ऑब्वियसली बहुवचन है तो have has का बहुवचन वाला फॉर्म क्या है? Have, they have said, right. अब हम बढ़ते हैं एक अंतिम पायदान पे इसके, इस प्रक्रिया को समझने के। मैं कह रहा हूं, I am saying. अब देखिए एम है, I am saying, M क्या है? He is going, is क्या है? They are coming, are क्या है? They are helping verbs, जो हेल्प कर रहे हैं। लेकिन इसका रूट वर्ब क्या है? रूट वर्ब यानी first form. So first form is are का क्या है? याद रखिए is are का फर्स्ट फॉर्म है B, B E B. B जो रूट वर्ड है उससे क्या क्या क्रियाएं बन रही हैं? Helping verb is, are, were, was, ये सब किसके फॉर्म्स हैं? रूट वर्ड बी के फॉर्म में, बी ई बी। ये बिल्कुल एक अलग चीज है। ओरिजिनल रूट वर्ब क्या है? बी। बाकी में ऐसा नहीं होता, यहां पर है। ओरिजिनल रूट वर्ब क्या है? बी। और ये मेन वर्ब भी होता है और हेल्पिंग वर्ब का भी काम करता है। इसके पहले मैंने थोड़ी देर पहले एक और मेन वर्ब की बात की थी और बताया था ये भी हेल्पिंग वर्ब भी है। कौन सा था? Have, has. ये मेन वर्ब भी है, हेल्पिंग भी है। तो अब हम दूसरा मेन वर्ब, हेल्पिंग वर्ब समझ लिए और वो है be. B E B, main verb भी है, हेल्पिंग वर्ब भी है। राइट, एम आई क्लियर? अब बी के, बी के क्या फॉर्म्स हैं? Is, are, was, where. तो यहां पर मैं कह रहा हूं, I am saying, M भी उसी का एक फॉर्म है। तो पांच शब्द हो गए। बी रूट वर्ब के से पांच अलग तत्व निकलते हैं, is, was, are, वर और एम।
एम शब्द जो है वो केवल आई के साथ जुड़ता है। इसका अर्थ है है। I am going, मैं जा रहा हूं। एम, I am tall, मैं ऊंचा हूं। I am eating, मैं खा रहा हूं। तो हूं के लिए और आई के लिए हमेशा आई में जो हूं है वो हूं अंग्रेजी में क्या है? एम। बाकी किसी भी शब्द के साथ एम का उपयोग नहीं होता या किसी भी अन्य तरीके से ए एम एम का उपयोग नहीं होता। एम जो है वह केवल आई प्रोनाउंस में, वो भी प्रोनाउन आई के साथ, आई, I am going. तो आई यानी मैं को एक अलग पोजीशन अंग्रेजी में दिया गया है। आई को एक अलग तरीके से अंग्रेजी में उपयोग करते हैं, स्वयं को आई। तो यहां पर एक अपवाद और, आई के साथ हमेशा एम आता है, ही के साथ हमेशा इज आएगा, और बहुवचन है तो इज यदि प्रेजेंट है तो बहुवचन में प्रेजेंट में इसके बदले क्या आएगा? आर। इसके बदले आर आएगा। और पास्ट टेंस में एक वचन के लिए वॉज और बहुवचन के लिए वर। He was going, वह जा रहा था। दे वेर गोइंग, वे जा रहे थे। तो यहां पर जो हम बात कर रहे हैं कि उन्होंने, मैं कह रहा हूं, I am saying, I am saying, am आया। वह कह रहा है। अब बी का कौन सा फॉर्म यहां आता है वह के लिए? वह के साथ helping verb is, he is saying. और बहुवचन है तो कौन सा फॉर्म आएगा? They are saying. लड़की है तो भी she is saying. She लगाने से स्पष्ट हो जाता है कि ये लड़की के लिए है, लेकिन पास्ट टेंस में ऐसा नहीं है। पास्ट टेंस में इस ढंग से नहीं है। थोड़ा सा हम और आगे बढ़ेंगे। मैं कह रहा हूं, I am saying. वह कह रहा है, he is saying. वह कह रहा था, he was saying. वह कह रही थी, she was saying. वह कह रही है, she is saying. So is present के लिए, वॉज पास्ट के लिए। और काम जारी है, देखिए काम जारी है, कंटिन्यूअस है। वह कह रही है, वह कह रही थी। भूतकाल में भी काम जारी होता है क्या कभी? भूत मतलब तो जो बीत गया उसमें काम जारी कहाँ है? बिल्कुल होता है। मैं जब उसे देखा तो वह बात कर रही थी। मैंने जब उसे देखा तो वह बात कर रही थी।
मैंने जब उसे सुना तो वह कह रहा था। सुना पास्ट टेंस में है। तो उस समय जो कार्य हो रहा था, उसे कैसे बोलेंगे? वह कह रहा था। तो वह कह रहा है he is saying वह कह रहा था she is saying वह कह रही है she was she is saying वह कह रहा था he was saying और वह कह रही थी she was saying अब ये आप एक चीज़ गौर करेंगे कि जहाँ काम जारी है कंटिन्यूअस है, चाहे प्रेजेंट में, चाहे पास्ट में, है हो या था हो, और रहा है, रहा था। जैसे मैंने बताया ता ता तेती जहाँ आता है वो प्रेजेंट हो जाता है। ऐसे ही पास्ट में या, गो, सोया, रोया, गाया, नहाया, बोला, ऐसा जो होता है वो पास्ट है और वो सेकंड फॉर्म है। सेकंड फॉर्म ऑफ़ वर्ब पहला फॉर्म क्या था? ता तेती जिसमें फ़र्स्ट फॉर्म यूज़ करते हैं वर्ब का। गो वेंट गॉन में गो स्लीप स्लेप्ट स्लेप्ट में स्लीप ईट एट ईटन में ईट जंप जम्प्ड जम्प्ड में जंप डांस डांस्ड डांस में डांस और सेकंड फॉर्म में तो जहाँ ताते थी वो फ़र्स्ट फॉर्म जहाँ सोया, रोया, गाया, कहा, बोला, ऐसा जो होता है वो past past is second form. और जहाँ सोया है, गाया है, बोला है, कहा है, नहाया है, कूदा है, मारा है, डांटा है तो वहाँ पे क्या होगा? थर्ड फॉर्म परफेक्ट क्या फॉर्म? थर्ड फॉर्म परफेक्ट उसे क्या बोलेंगे? परफेक्ट कूदा था, नहाया था, गाया था, बोला था, ये भी क्या हो जाएगा? परफेक्ट एक हो जाएगा प्रेजेंट परफेक्ट गया है, सोया है, नहाया है, और एक हो जाएगा पास्ट परफेक्ट पर ये परफेक्ट है और थर्ड फॉर्म है। Go went gone had gone गया था। हैज़ गॉन गया है। हैड गॉन गया था। हैज़ गॉन गया है। तो perfect form third is perfect लेकिन हम यहाँ बात कर रहे हैं, काम जारी है पास्ट में भी। काम जारी है प्रेजेंट में। मैं जा रहा हूँ, मैं जा रहा था। वह कह रहा है, वह कह रही थी, काम जारी था। उस क्षण काम जारी। ये जारी काम के लिए हम क्या शब्द यूज़ करते हैं देखिए, उसे न फ़र्स्ट फॉर्म बोलते हैं, न सेकंड फॉर्म बोलते हैं वर्ब का, न वर्ब का थर्ड फॉर्म बोलते हैं। उसे हम बोलते हैं कंटिन्यूअस फॉर्म, जारी वाला फॉर्म। क्या बोलते हैं? जारी रहने वाला फॉर्म। जा रहा था, खा रहा था। पहला वाला था ता ते ती, दूसरा वाला था खाया, बोला, नहाया, सोया आदि आदि। तीसरा वाला क्या था? थर्ड में हैं, जाते हैं, जाते थे, जाते हैं, खाते थे, खाते हैं, खाते थे, खाए हैं, खाए थे, खाए हैं, खाए थे। ये परफेक्ट फॉर्म, ते वाला नहीं, परफेक्ट फॉर्म में क्या आएगा? खाए थे, कहा था, कहा है, ये थर्ड फॉर्म, परफेक्ट फॉर्म। और यहाँ पर हम फोर्थ फॉर्म इसको नहीं बोलते, इसको हम कंटिन्यूअस फॉर्म बोलते हैं। और कंटिन्यूअस फॉर्म कैसे बनता है? We one यानी प्रेजेंट फॉर्म और इसमें I N G लगा दो। तो प्रेजेंट फॉर्म क्या है यहाँ पर? कहना का से, से प्रेजेंट फॉर्म है और I N G लगा दीजिए सेइंग। और उसके पहले be, be plus present form. Be क्या है? इज और वॉज वेयर एम, इसका मूल है। So is going, is saying, are going, are saying, were going, were saying, were saying, right? Correct उच्चारण है were saying, were going, were eating. So ये यहाँ पर काम जारी है, वो अगला फॉर्म कहलाता है कंटिन्यूअस फॉर्म। तो कंटिन्यूअस फॉर्म में रहा है, रही थी, ये आएगा। रहता है, रहती थी, कहाँ पे आएगा? वह जाता है, ही गोज। वह जाती थी, she used to go. Will come to that. अब हम अगले पे आते हैं, वे कह रहे हैं, वह कह रहा है, he is saying. वह कह रहा था, he was saying. वह कह रही है, she is saying. और वह कह रही थी, she was saying, right? Now वे कह रहे हैं, वे मतलब बहुवचन, दे वर सेइंग, और वे कह रहे हैं, they are saying. तो पहला है they are saying, वे कह रहे हैं, और दे वर सेइंग। वॉज का बहुवचन वेर और इज का बहुवचन आर. अब यहाँ पे यू के जैसे आई किसके साथ क्या आता है? एम आता है। आई के साथ क्या आता है? एम आता है। I am going.
और मैंने बताया आई को एक वचन रहते हुए भी बहुवचन जैसा ट्रीट करते हैं, पर जहाँ तक एम is was where का सवाल है या टू बी का सवाल है, वहाँ आई के साथ एम उसके लिए अलग शब्द है। लेकिन यू के साथ हमेशा एक वचन होते हुए भी आर रहेगा। क्या रहेगा? यू के साथ यद्यपि वह एक वचन है, तुम, तुम यानी एक वचन, तुम जा रहे हो, यू आर गोइंग, तुम कह रहे हो, यू आर सेइंग। क्लियर? और ऐसे ही पास्ट टेंस में भी बहुवचन जैसा यू वर सेइंग, ऐसे ही परफेक्ट में भी थर्ड फॉर्म में भी यू हैव सेड बताया था ये आपको। तो यहाँ पर भी यू जो है, यू का भी थोड़ा अलग उपयोग है, यू का उपयोग भी थोड़ा अलग तरीके से है। और इन्हीं चीज़ों को हमको समझना है और प्रैक्टिस करना है। Practice makes a man perfect. अभ्यास हमको मजबूत बनाता है। करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान। लगातार मेहनत करें तो दिमाग मजबूत होता है। जड़मति, जड़ दिमाग भी अच्छा हो जाता है। तो अभ्यास करिए, याद ना करें, बार बार सीखिए। तो coming back to the point, रहा है में I N G लग जाता है, और I N G किस फॉर्म में लगता है? वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में ही लगता है। याद रखेंगे, कभी भी वर्ब के सेकंड या थर्ड फॉर्म में I N G नहीं लगता। और यदि पास्ट टेंस में I N G लग रहा है तो वॉज और वर, प्रेजेंट में लग रहा है तो इज और आर, और आई के साथ लग रहा है प्रेजेंट में तो एम, और आई के साथ लग रहा है पास्ट में तो वॉज। अब देखिए, ये एक और चीज आप सीखे, आई के साथ प्रेजेंट में एम, लेकिन आई के साथ पास्ट में वर नहीं होगा। वर आई के साथ लगता है वो कुछ बहुत अलग स्थितियों में जो हम बाद में पढ़ेंगे, वो एक बिल्कुल अलग चीज है, कब लगता है। लेकिन सामान्यतया आई के साथ वॉज लगता, I was going, you were going. You देखिए बहुवचन, लेकिन आई जो है उसको एक वचन ही मानते हैं और एक वचन बोलते हैं। यू एक वचन रहते हुए भी बहुवचन जैसा हो जाता है पास्ट टेंस में, यू वर गोइंग, वर हो गया, you were saying, I was saying.
You were saying, I was saying. वे कह रहे हैं, वे कह रहे थे। They were saying, they are saying. अब थोड़ा सा भविष्य की ओर भी देख लें, बहुत हल्के वाक्य उसमें। वे कहेंगे, they will say. मैं कहूंगा, I will say. वह कहेगा, he will say. वह कहेगी, she will say. Ram कहेगा, राम will say. सबसे सिंपल तरीका है भविष्य काल, क्योंकि भविष्य तो हुआ ही नहीं, भविष्य तो आने वाला है, अभी तो आया ही नहीं, भविष्य के बारे में हम कुछ नहीं जानते। तो शायद अंग्रेजों ने भी इसे बड़ा सिंपल कर दिया है, उसको बस will he लगाना है आपको। गा गे गी के लिए विल लगेगा, सिंपल भाषा में गा गे गी के लिए। ता ते ती के लिए वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, सोया बोया खाया नहाया के लिए वर्ब का सेकंड फॉर्म, सोया था बोया था नहाया था, या सोया था बोया था, सोया है नहाया है बोया है कहा है, इसके लिए perfect form, third form. I N G first form में कंटिन्यूअस, is was where और आर और एम, ये पांच शब्दों के साथ लगा के टेंस को बदल सकते हैं। और फ्यूचर में केवल विल लगा दीजिए, वे कहेंगे, they will say. Will plus first form, will plus first form याद रखेंगे, I will say, he will say, they will say, etcetera, right. तो ये एक आपका एक मूलभूत सेंटेंस फॉर्मेशन के लिए एक जानकारी थी। अब ये इसको मैं थोड़ा सा और क्लियर कर दूं, मैंने पहले भी बताया है, नाउन में यदि एस जुड़ता है नाउन में, तो वो क्या बताता है? मात्रा ज्यादा। Pen pens, camera cameras, slipper slippers, table tables. तो एस जुड़ गया किसमें? नाउन में, तो मात्रा ज्यादा, एक से ज्यादा। और क्रिया में यदि एस जुड़ गया तो एक वचन। देखिए यही चीज में कंफ्यूजन करते हैं हम लोग। क्रिया में यदि जुड़ा तो एक वचन, एक्शन में यदि जुड़ा एक वचन, वर्ब में यदि जुड़ा एक वचन, राइट। लेकिन यदि नाउन में जुड़ा मात्राएं, table tables, pen pens, camera cameras, board boards, hand hands, बहुवचन, right. So noun have, nouns have plural S. हाँ, कुछ एक्सेप्शन भी हैं इसमें, जैसे मैन या वुमन, मैन को लिखते हैं एम एन और बहुवचन में यदि बहुत सारे आदमियों को लिखना है तो एम ई एन होता है, एम एन। वुमन, वुमेन, ये अपवाद हैं, इसको आप और प्रैक्टिस से जानेंगे। लेकिन सामान्यतया मात्राओं को एक से ज़्यादा मात्रा बताना है तो एस लगा दीजिए नाउन में। क्रिया में यदि एक वचन करना है तो एस या ई एस लगा दीजिए क्रिया में।